हेलो, राधे राधे, आप सब कैसे हैं? मैं आशा करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए ऐसी TIPS ANDTRICKS लेकर के आई हूँ, जिसके ज़रिए आप अपने बिगड़े हुए कामों को बहुत ही आसान तरीके से और कम समय में कर पाएँगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मेरी पहली टिप यहाँ पर प्याज को लेकर के है। मैं आज आपको ऐसा तरीका बताऊँगी जिससे आपको प्याज को छीलना भी नहीं पड़ेगा और छिलके अपने आप ही उतर जाएँगे। तो देखिए, अक्सर हम लोग क्या करते हैं, इस तरह से प्याज को कट करते हैं। तो क्या होता है, इससे प्याज के छिलके मोटे निकलते हैं, काफी प्याज भी हम लोग की वेस्ट हो जाती है। तो हम लोग इस तरह से प्याज को ना काटें। आप क्या करें, जब भी प्याज को काटें आप इस तरह से बगैर छील के ही आप डायरेक्ट प्याज को इस तरह से चाकू से कट करें। आपको बिल्कुल पतले पतले स्लाइस करने हैं, ज्यादा मोटे स्लाइस नहीं करने हैं। आपको देखने में ही पता चल रहा होगा कि जैसे जैसे मैंने प्याज को कट किया है, जो इसके छिलके होते हैं वो अपने आप ही अलग हो जा रहे हैं। तो यहाँ देखिए, मैंने थोड़े से मोटे स्लाइसेस करे हैं, ज्यादा पतले नहीं करे हैं। तो धीरे धीरे आप देखिए, जिस तरह से हम लोग क्या करते हैं, प्याज को छीलते हैं, लेकिन छीलते हैं फिर जाके प्याज को कट करते हैं। लेकिन यहाँ पर देखिए ना, मैंने प्याज को छीला, डायरेक्ट मैंने प्याज को ऐसे ही कट कर दिया और कट करने पे ही काफी छिलके ऐसे ही निकल गए। यहाँ पर देखिए, मैं आपको एक एक प्याज करके दिखा रही हूँ, सभी के छिलके निकल चुके हैं। और जिन प्याज में थोड़े बहुत भी छिलके लगे हैं तो देखिएगा आप, हल्का सा छिलका निकलता है। हम लोग को बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि कट करेंगे तो ज्यादा मोटा छिलका निकले, इसमें बहुत ही पतला छिलका भी निकलता है, जिससे हम लोग की प्याज बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होती है। ये बहुत ही यूनिक और बहुत ही अच्छा तरीका है। इस तरह से हम लोग का काम भी बहुत जल्दी होगा और जो हम लोग का टाइम वेस्ट होता है वो भी नहीं होगा। तो ये बहुत ही यूजफुल आइडिया है, आप लोग ट्राई करके जरूर देखिएगा। यहाँ देखिए, मैंने पूरी प्याज काट ली है और छिलके बिल्कुल इसके कितने पतले निकले हैं, बिल्कुल भी ज्यादा नहीं निकले और प्याज भी हम लोग की बिल्कुल फ्रेश कट हुई है। तो ट्राई करके एक बार जरूर देखिएगा। अगली टिप मेरी यहाँ पर जो बच्चे स्कूल पहन के जाते हैं शर्ट, तो उनकी कॉलर को लेकर के ये बहुत गंदी हो जाती है। हम लोग जितना भी इसको ब्रश रगड़ें फिर भी इसमें डार्कनेस रहती है। तो आप क्या करें, यहाँ पर देखिए जो हम लोग घर में पेस्ट यूज करते हैं, बस उसी का थोड़ा सा पेस्ट हम लोग को लेना है और इसी कॉलर पे लगा देना है। उससे पहले आप कॉलर को थोड़ा सा भिगो लीजिएगा, जिससे हम लोग का पेस्ट बहुत ही अच्छे से कॉलर पे लग जाए। ये जो जिद्दी दाग होते हैं बिल्कुल छूटते नहीं है, मैल वगैरह होता है जो काफी हद तक कॉलर में आ जाता है। बच्चे अगर दो दिन पहन लेते हैं तो बहुत ही गंदी कॉलर हो जाती है। यहाँ पर देखिए, मैंने पेस्ट को अच्छे से लगा दिया है और फिर मैंने अब यहाँ पे थोड़ा सा वॉशिंग पाउडर डाला, बिल्कुल जरा सा डाला। उसके बाद मैंने अच्छे से पूरी कॉलर में रफ कर दिया है। तो यहाँ देखिए, मैंने जो, जो पुराना ब्रश होता है टूथब्रश, मैंने उसी का यूज किया और अच्छे से इसको रगड़ दिया है। रगड़ने पर ही हल्का हल्का इसमें फेना आने लगेगा, अभी देखिएगा आप, क्योंकि मैंने थोड़ा सा पानी डाला है। और जैसे जैसे मैंने इसको रगड़ा, पेस्ट और जो वॉशिंग पाउडर होता है दोनों मिक्स करके बहुत ही अच्छे से ये जितने जिद्दी दाग थे इसके मैल थी तो वो पूरी तरह से रिमूव हो गई है। आपको पता चल रहा होगा ऐसे ही देखने में। तो जब भी आपकी शर्ट के कॉलर ऐसे साफ़ ना हो या आस्तीन साफ़ ना हो तो आप लोग थोड़ा सा colgate लगाइए, थोड़ा सा कोई भी वॉशिंग पाउडर डालिए, अच्छे से ब्रश से रगड़ दीजिए। तो देखिए कॉलर कितने अच्छे से साफ़ हो गई है, ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। बस आप अगर चाहें तो इसको एक मिनट के लिए ऐसे लगा रहने छोड़ दीजिए। ये बहुत ही जल्दी साफ़ हो जाता है, बिल्कुल क्लीन। तो आप इसको ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, ये यूजफुल आइडिया है। अगली टिप मेरी यहाँ पर जो मशीन में हम लोग तेल डालते हैं उसकी शीशी को लेकर के है। यहाँ पर एक छोटी सी कैप होती है, लेकिन अक्सर ऐसा होता है ना, वो कैप टूट जाती है या खो जाती है, उस समय पे हम लोग क्या करें? अगर ऐसे ही छोड़ देंगे तो इसका ऑयल गिरने लगेगा। यहाँ पर मैंने देखिए कुछ पुराने स्केच लिए हैं। तो बच्चे क्या करते हैं, इस्तेमाल कर लेते हैं, इसके कैप वगैरह फेंक फेंक देते हैं उठा के। तो यहाँ देखिए एक मैंने स्केच का यूज़ किया है, ये खराब हो चुका है तो उसी की कैप का मैंने यूज़ किया है और इसमें बहुत ही अच्छे से लगा दिया है। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से इसकी कैप बनकर के तैयार हो गई है। अब बिल्कुल भी अगर शीशी गिरती भी है तो इसका ऑयल बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलेगा, बहुत ही आराम से ये फिक्स भी रहेगा। तो ये देखिए बिल्कुल भी लूज नहीं है, बहुत ही अच्छे से फिट भी हो गई है। तो जो पुराने स्केच है तो आप लोग उस कैप का अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैं आपको ऐसे दिखा रही हूँ, ये अपनी जगह पे बिल्कुल फिक्स है। और इसी स्केच की जो कैप होती है, जो एब्रो पेंसिल वगैरह होती है कभी कभी ऐसा होता है ना, उसकी कैप भी लूज हो जाती है, गिर जाती है या खो जाती है तो हम लोग ऐसे ही पेंसिल को नहीं छोड़ सकते क्योंकि इसकी नोक खराब हो जाएगी। उस समय भी हम लोग जो स्केच के कैप होते हैं, उसका यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। ये भी बहुत ही अच्छे से फिक्स हो जाती है और बहुत ही काम की है। तो ये भी बहुत ही यूजफुल आइडिया है। अगली टिप मेरी यहाँ पे कुकर के ढक्कन को लेकर के है, जो इसकी रबड़ होती है। अक्सर ऐसा होता है ना, लूज हो जाती है, हम लोग उसको निकाल के अलग रख देते हैं या फेंक देते हैं। तो इसका भी यूज़ बहुत ही अच्छा है, आप इसको बिल्कुल मत फेंकिए। इसका यूज़ मैं आगे आपको बताऊँगी कितना अच्छा है। घर में हम लोग के क्लचर है और या जो बैक पिन होती है, बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं बालों में लगाने की, जिसको हम लोग रख देते हैं और समय आने पे ये बिल्कुल भी नहीं मिलते हैं।
लटका दे
तो आप क्या करें, इस रबड़ को, जो कुकर की रबड़ का ढक्कन ढक्कन की रबड़ है, उसको हम लोग इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास काफ़ी क्लचर हैं और बैक पिन वगैरह है तो मैंने यहाँ पे सभी को इसमें अच्छे से रबड़ में डाल दिया है। ये बहुत ही आराम से ज़्यादा क्वांटिटी में अच्छे से रबड़ में आ जाती है। हम लोग क्या करते हैं, ऐसे ही किसी बॉक्स में रख देते हैं, ऐसे ही डाल देते हैं, समय पे ये बिल्कुल भी नहीं मिलती है। तो यहाँ देखिए मैंने सारी चीज़ें अच्छे से इस रबड़ में फिक्स कर दी हैं, जितने भी क्लेचर थे। अब ये क्लेचर हम लोग के पूरे एक ही जगह पे मिलेंगे, जब भी ज़रूरत होगी कहीं भी ढूँढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आराम से ही हमें मिल भी जाएँगे। आप इसको अपने अलमीरा में, कबर्ड में या ड्रेसिंग टेबल पे कहीं भी टांग दीजिए, सारी चीज़ें हम लोग को आराम से मिल जाएँगी। कोई भी कलर का क्लेचर लगाना होगा, बिल्कुल भी ढूंढना नहीं पड़ेगा। तो आप लोग इसको ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, ये बहुत ही यूजफुल आइडिया है। और जब भी हम लोग को ज़रूरत होगी, क्लेचर आराम से निकालेंगे, उसको यूज़ करेंगे, मन चाह क्लेचर का भी यूज़ कर सकेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं क्लेचर निकाल के दिखा रही हूँ, आराम से निकल भी आता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। उसके बाद यूज़ करने के बाद आप अपने यहाँ पे आराम से लगा सकती हैं। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा आइडिया है और आपको कहीं भी इसको टांगना है तभी आप इसको उठा के कहीं भी हैंग कर दें।
अगली टिप मेरी यहाँ पर दूध और दवा को लेकर, जो expiry दवा होती है हम लोग की तो क्या होता है हम लोग ऐसे इसको उठा के फेंक देते हैं, लेकिन इसका भी यूज़ हम लोग बहुत ही अच्छे से कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा दूध लिया है। अगर कभी कभी ऐसा होता है ना कि दूध फैल जाता है तो हम लोग निकाल लेते हैं, उसका यूज़ भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए expiry जो दवा है तो उसी का यूज़ मैं यहाँ पे कर रही हूँ। तो एक टैबलेट मैंने ले ली है, उसको थोड़े से दूध में अच्छे से डाल दिया है। थोड़ी देर में अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएगी। आप चाहें इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकें ताकि अच्छे से दवा हम लोग की घुल जाए। उसके बाद किसी चम्मच की हेल्प से आप लोग अच्छे से दवा को घोल लीजिए। दवा फटाफट घुल जाती है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। तो यहाँ देखिए सिर्फ़ एक मिनट लगा, दवा अच्छे से घुल चुकी है। अब इसका यूज़ मैं आपको बताऊँगी जो बहुत ही यूजफुल है और हम सभी लोगों को इसको ज़रूर करना चाहिए। तो यहाँ देखिए अच्छे से दवा जब आपकी मिक्स हो जाए, चला लीजिएगा, चाहे तो आप दवा को थोड़ा सा पीस करके फिर दूध में डालें। अब आप करेंगे क्या कि इस दूध को ले जा करके आप अपने गार्डन में डाल दीजिए। अगर आपके पेड़ों में कीड़े लग रहे हैं या अच्छे से ग्रो नहीं हो रही है तो वहाँ पे आप इस तरह से दूध जो हम लोगों ने दवा मिक्स करी है, थोड़ा सा डालना है, बिल्कुल ज़्यादा नहीं डालना है। इससे क्या होंगे, जो कीड़े वगैरह पेड़ों में लग रहे होंगे वो भी नहीं लगेंगे और जो पेड़ों की ग्रोथ होगी वो बहुत ही तेज़ी से बढ़ेगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पे जो पेड़ वगैरह थे, उनमें सब में दूध डाल दिया है, एलोवेरा में भी डाल दिया, चमेली के पेड़ में पेड़ में भी डाला है। तो बहुत ही अच्छे से आपको दूध डाल लेना है। इससे पेड़ में कीड़े भी नहीं लगेंगे, बहुत ही अच्छे से ग्रो होगी और ज़्यादा फूल वगैरह भी निकलेंगे। तो आप लोग इसको ट्राई ज़रूर करिएगा। अगर वेस्ट दूध हो तो आप लोग इसी में डाल दीजिएगा। आगे से आप लोग बिल्कुल बिल्कुल भी expiry दवा को ना फेंके, इसका यूज़ अपने पेड़ों में कर सकती हैं। ये बहुत ही यूजफुल आइडिया है, ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। यहीं पे मैं अपनी वीडियो का एंड भी करूँगी। आपको मेरी कोई भी टिप पसंद आ रही है तो प्लीज़ उसे लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मेरी कौन सी टिप आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई। आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Okay, bye.